हालो एन वेलकम फ्रेंट्स आये जानते हैं कि HTML पर हम बैग्राउंड कैसे दे सकते हैं कुछ दिर पहले ये सवाल आया है हमारे एक वीवर है उन्होंने सवाल ये पूछा है हाला कि मुझे मैंने कमेंट में बताया है कि इसको कैसे कर सकते हैं लेकिन फिर भी वुडियो उसके ओपर भी मैं बना दे रहा हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं आप यह file को मैं close करता हूँ और notepad ही मैं open करता हूँ वो coding notepad पर ही ज़्यादातर लोग करते हैं हलाग कि आप notepad++ sublime text editor या deep dream viewer को भी use कर सकते हैं अगर आप body developer बनना चाहते हैं तो सबसे पहले मैं यहाँ HTML लिखता हूँ then head लिखता हूँ ठीक है then यहाँ लिखोंगा title तो title में जो भी title है वो आप दे सकते हैं मैं यह title को blank रहने देता हूँ और title को close कर देता हूँ इसके पसचाथ head को भी close कर दूँगा मैं तो यह भी मैंने close कर दिया अब यहाँ पर body tag लेना है आपको और यहाँ लिखना है background आम तोर पर यहाँ बीजी color लगाते हैं आप मैं यह लगाता हूँ background is equal to अब डबल अट कोमा के अंदर जो भी देना है आपको देना है इसके बाद मैं body को close कर दूँगा ठीक है और stml को भी कर दूँगा close तो आप देख सकते हैं मैंने body और stml दोनों को close कर दिया अब यहाँ पर इसके ठीक बीच में यानि कोमा के बीच में हमें वो फोटो का नाम देना है या फिगर का नाम देना जो हम background पे लगाना चाहते हैं तो आइए चलते हैं थंबनेल वे और इसी में वो आप तो पर दिखाई दे रही है यह png तो यह png file है तो हमको extension भी png ही रखना होगा तो यहाँ पर मैं इसको पहले paste करता हूँ उसके बाद extension इसकी .png है तो मैं यहाँ पर .png लगा रहा हूँ ठीक है आप body पर कुछ लिखना चाहें तो यहाँ पर लिख भी सकते हैं no problem ठी ठीक है तो कुछ लिखना चाहें तो यहाँ h1 tag मैं लगा दे रहा हूँ और h1 tag लगा करके मैं लिख रहा हूँ this is html यह लिखती है हमने और h1 tag को यहाँ से close कर दिया ठीक है अब हम करेंगे इसको यहाँ से save और save करते वक्त यह ध्यान रखना है कि यह भी thumbnail के अंदर ही save होना चाहिए क्योंकि यह इसी folder के अंदर हमारा photo भी रखा हुआ है ठीक है तो यह यहाँ पर हम इसको नाम दे देते हैं 12.html 12.html मैंने नाम दिया है तो यह ध्यान रखना है आपको और अब चलना है वहाँ पर तो इसमें 12.html यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है यह वाला है इसको double क्लिक करके जैसे ही open करेंगे तो यह देखिए यह पूरी जो background है यह इस पर लग चुकी है ठीक है आप देख सकते हैं इसको background ठीक है यह stml और यह photo जो पुरा दिख रहा होगा आपको इस तरह से करके हम यह background लगा सकते हैं इस पर उमीद है कि यह बात आपको समझ में आ आई गई है तो यह scroll नहीं हो रहा है अभी ठीक है आप scrolling की properties के लिए css की videos देख सकते हैं thank you for watching this video